Students, in this video I am taking bomb calorimeter and bomb calorimeter जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है इसमें thermodynamics में। तो थर्म इसको बॉम्ब calorimeter को हम कुछ पॉइंट्स में पढ़ेंगे। जैसे पहला पॉइंट हम लेंगे इसका प्रिंसिपल, सेकंड है कंस्ट्रक्शन और थर्ड हम लोग लेंगे इसका working and then I will take calculation. तो प्रिंसिपल जो है वो एक स्मॉल थ्योरी पे बेस्ड है कि heat net heat loss is equal to net heat gain, यानी जितनी हीट लॉस होती है उतनी हीट क्या होती है, गेन होती है। यानी कि जैसे कि कोई फ्यूल है वो जलता है और जलने के बाद जो उसमें से हीट लॉस होगी वही अगर वाटर है उसके साथ में फ्यूल के साथ, तो वो वाटर उस हीट को गेन कर लेता है, उतनी हीट को क्या करता है वो गेन करता है। इस तरह से इसमें जो बॉम्ब calorimeter जो है उसमें हीट एंथैल्पी जो होती है इसी प्रिंसिपल पे चेक की जाती है, इसी प्रिंसिपल पे क्या की जाती है, कैलकुलेटेड या डिटरमाइन की जाती है। तो इस तरह हम कह सकते हैं कि it is use to measuring the heat of combustion of a particular reaction, यानी कि ये किसी पर्टिकुलर रिएक्शन की हीट ऑफ कंबशन को चेक करने के लिए, उसको डिटरमाइन करने के लिए यूज में लाया जाता है। दूसरी चीज ये है कि ये इसको हम यूज कर सकते हैं एंथैल्पी चेंज, यानी कंबशन जो होता है कांस्टेंट वॉल्यूम पे, उसका जो उसमें जो एंथैल्पी चेंज होती है उसको भी क्या करते हैं हम डिटरमाइन करते हैं। अब हम आते हैं इसके कंस्ट्रक्शन पे। तो कंस्ट्रक्शन पे आपको दिख रहा है यहाँ पर ये पूरा का पूरा जो पार्ट है येलो कलर से बनाया हुआ पार्ट है, ये पूरा पार्ट कहलाता है बॉम्ब, इसको कहा जाता है बॉम्ब। और इसको जिस कंटेनर में रखा है वो होता है calorimeter. तो इस तरह से इस बॉम्ब को इस कॉपर के बने हुए calorimeter में रखा जाता है, इसीलिए इसका नाम है बॉम्ब calorimeter. तो अब इसके कितने पार्ट्स हो गए, थ्री पार्ट्स में, इसको फोर पार्ट्स में हम बता सकते हैं। एक तो हुआ ये बॉम्ब, दूसरा है यहाँ पर स्टरर, स्टीरर जिससे कि हिलाते हैं हम और पानी को हिलाया जाता है, और जो थर्ड पार्ट हो गया इसका यहाँ पे ये टेम्परेचर नोट करने के लिए थर्मामीटर, और फोर्थ वाला पार्ट, पार्ट है जिस वाटर बाथ में, यानी जिस कंटेनर में हमने इस बॉम्ब को लिया है उस कंटेनर यानी कि calorimeter. तो इस तरह से फोर पार्ट में इसकी जो कंस्ट्रक्शन कंप्लीट होता है। तो अब सबसे पहले हम कंस्ट्रक्शन इस बॉम्ब का बता देते कि इसका कैसे कंस्ट्रक्ट होता है। तो इस बॉम्ब में इस तरह से ये एक आ, हमने एक कंटेनर लिया है, इस तरह का बना हुआ है, और जिसके अंदर हमने दो इलेक्ट्रोड लिए हैं, ये दोनों इलेक्ट्रोड है, इन इलेक्ट्रोड को बैटरी से जोड़ दिया है, इस तरह से ऐड किया है। फिर यहीं पे आप देख सकते हैं कि ये ऑक्सीजन का वॉल्व है जिससे कि ऑक्सीजन को अंदर लिया जाता है, ऑक्सीजन अंदर डाली जाती है, क्योंकि बिना ऑक्सीजन के तो फ्यूल जलेगा ही नहीं, इसीलिए ऑक्सीजन यहाँ से इसमें इनलेट लगा हुआ रहता है जिससे कि ऑक्सीजन अंदर आती है। फिर इसको पूरी तरह से कंप्लीटली स्क्रू से इसको क्या कर दिया जाता है, पूरी तरह पैक कर दिया जाता है। ये वाला आप देख रहे हैं पैकिंग पूरा पैक कर दिया इसको। फिर नीचे की तरफ जो रहता है, पहले ही बता देती इसको पैक करने से पहले ये भी रहता है इसमें कि नीचे जो इलेक्ट्रोड इस तरह से ये प्लेटिनम के बने हुए, ये प्लेटिनम जो रहता है प्लेटिनम का यहाँ वायर लगा हुआ है ये वाला, ये इस तरह से। और नीचे आपको यहाँ दिख रहा है कप शेप पे ये वाला, इसको क्रूसिबल कहा जाता है, ये भी प्लेटिनम का बना हुआ है। तो इसके अंदर ये आप ब्लैक कलर से यहाँ देख रहे हैं, ये है यहाँ पर फ्यूल, सॉरी सब्सटेंस जिसका कि हमको एंथैल्पी चेंज चेक करनी है, जिसकी हमको डिटरमाइन करनी है, उसको स्मॉल अमाउंट में उस सब्सटेंस को हमने यहाँ पे इस क्रूसिबल जैसे जो कप है इसमें हमने ले लिया है। तो इस तरह से ये पूरा का पूरा इसका कंस्ट्रक्शन है। अब इस पूरे के पूरे इस बॉम्ब को हम किसमें रख देंगे, इस वाटर बाथ में रख देंगे। यानी ये जो बाहर का जो कंटेनर है ये बना हुआ होता है कॉपर का। फिर आप यहाँ पर देख सकते हैं कि इसमें जो ये, ये जो कंटेनर किससे सराउंडेड है, एयर और वाटर जैकेट से। यहाँ पे देख सकते हैं ये तो वाटर है ही अंदर, फिर यहाँ पर ये वाटर जैकेट है बाहर की तरफ, और अंदर ये वाला जो ऑरेंज से बना है ये एयर है, ये वाला एयर का पोर्शन है, ये अपने ऑरेंज से दिख रहा है, बाहर की तरफ फिर वाटर है। तो ये इसके पीछे क्या रीजन है, एयर और वाटर जैकेट का ये रीजन है कि जो हीट निकलती है इस वाले प्रोसीजर में, जैसे हम फ्यूल जलाते तो जो हीट है तो उसकी जो रेडिएशन है उसको वो रेडिएशन लॉस नहीं हो तो उसको रोकने का ये काम करता है। So it is use to prevent heat loss due to radiation. तो इसकी इसी तरह से ये तो हो गया इसका कंटेनर का। अब ये जो स्टरर, ये इसको क्यों यूज, हमने इलेक्ट्रिकली जो रहता है, इलेक्ट्रिकली ये घूमता है उसको हमने लिया है, तो उसके पीछे क्या रीजन है, तो उसके पीछे ये रीजन है स्टरर के पीछे कि आपने देखा होगा कि जैसे कोई चीज जलती है, जैसे यहाँ पे अगर ये जलाया है तो ये वाला कंटेनर हो जाएगा, यहाँ पे हीट रहेगी ज्यादा, तो ये यहाँ पे हीट ज्यादा रहेगी इस पोर्शन में, और इस वाले यहाँ थोड़ा सा दूर हुआ कि यहाँ पर हीट थोड़ी सी कम होती जाएगी। तो सभी जगह पे अब ये स्टरर क्या काम, काम करता है, कंटिन्यूअसली हिलता है, हिलाता है इस पानी को, पूरे वाटर को ये क्या करता है, कंटिन्यूअस हिलाता है, जिससे कि सभी जगह पे क्या रहती है कि सेम यहाँ पे पानी का टेम्परेचर बना हुआ रहता है। तो इसीलिए इसको यूज किया जाता है। तो ये इलेक्ट्रिकली ऑपरेटेड रहता है। इसके बाद आता है यहाँ पे थर्मामीटर, इसको बेकमैन्स थर्मामीटर कहा जाता है। तो ये थर्मामीटर क्या इसलिए यूज किया जाता है कि ये टेम्परेचर को नोट करता है। तो इनिशियल पानी का जो वाटर का टेम्परेचर क्या है और आफ्टर कंबशन मतलब उसको जलाने के बाद, फ्यूल जलाने के बाद उसका टेम्परेचर क्या होगा, इन दोनों डिफरेंस को ये क्या करता है, डिटरमाइन करता है। इसीलिए यहाँ पे थर्मामीटर लिया है। इस तरह से हमने अभी देख लिया है कंस्ट्रक्शन। अब हम आते हैं वर्किंग पे। अब वर्किंग कैसे होता है, तो वर्किंग के लिए हम देख सकते हैं यहाँ पर the small amount of substance is taken in a crucible. एक छोटा सा अमाउंट हमने सब्सटेंस जिसको कि हमें डिटरमाइन करना है, जिसकी हीट एंथैल्पी, उसको हमने इस क्रूसिबल में लिया है। The vessel is filled, ये वेसल, ये वाली कंप्लीट वेसल, ये बॉम्ब वाली, इसको हमने कंप्लीटली ऑक्सीजन से फिल्ड कर लिया है और इसको सील करके रख दिया, ये ये सील कर दिया है। Then this bomb is placed in a water bath. इस बॉम्ब को हमने किस पे रख दिया है, वाटर बाथ के अंदर रख दिया है। Make electrical connection from battery to electrodes. तो ये इलेक्ट्रोड जो है इसको किससे कनेक्ट कर दिया, यहाँ पे बैटरी से कनेक्ट कर दिया है। The initial temperature is noted and then final temperature noted by thermometer. ये मैं पहले बता चुकी हूँ आपको, इनिशियल और फाइनल टेम्परेचर हम किससे नोट कर लेंगे, थर्मामीटर से नोट कर लेंगे। Then the quantity of heat produced by burning a fuel is calculated. तो कितनी क्वांटिटी जो हीट की है प्रोड्यूस हुई है वो हम किससे नोट कर लेंगे, इस डिफरेंस से हम नोट कर लेंगे। यानी फ्यूल जो बर्न होता है उसके बाद उसकी जो हम क्वांटिटी उससे क्या कर लेंगे, हम डिटरमाइन कर लेंगे। तो एक सिंपल प्रेजेंटेशन में हम इसको ऐसा बता सकते हैं कि एक यहाँ पे एक कंटेनर लिया है बड़ा वाला, जिसके अंदर एक छोटा कंटेनर है। छोटा कंटेनर यानी इसी को कहा जाता है बॉम्ब। इस बॉम्ब के अंदर ये ऑक्सीजन इनलेट करने के लिए वॉल्व लगाया हुआ है। फिर यहाँ पे दोनों तरफ दिख रही है दोनों इलेक्ट्रोड है। इलेक्ट्रोड को हमने किससे जोड़ दिया है, बैटरी से। फिर यहाँ पे नीचे इनकी जो वायर है इलेक्ट्रोड की, वो इस तरह से यहाँ पे मिक्स एक दूसरे से जुड़ रही है यहाँ पे। फिर इसको किसमें रखा है, प्लेटिनम से, प्लेटिनम का बना हुआ एक कप है। इस कप में हमने क्या रखा है, इसको क्रूसिबल कहा जाता है। क्रूसिबल के अंदर हमने रखा है यहाँ पर सब्सटेंस जिसका कि हमें एंथैल्पी चेंज या कंबशन निकालना है, उसको हम इसमें रखा है। फिर ये यहाँ पे आप देख रहे हैं स्टरर है, ये इसको क्या करता है, पानी को और मिक्स करने का काम करता है। फिर यहाँ पे आपने देखा यहाँ पे थर्मामीटर लगा हुआ है। तो एक ये सिंपल सेटअप है। अब ये स्क्रू कैप से ये वाला जो है, ये आप देख रहे हैं ब्लैक कलर से ये बनाया हुआ बाहर का हिस्सा, ये इतना इतना पोर्शन, ये स्क्रू कैप होता है। इससे पूरा इसको कंप्लीटली सील कर दिया जाता है इस बॉम्ब को। फिर उसके बाद इसको इसमें पानी में, पानी से भरे हुए कंटेनर में रखा जाता है। अब आप देख सकते हैं कैलकुलेशन जो होता है वो इस फार्मूले से होता है। यहाँ पर डेल्टा यू और डेल्टा ई लिखा है, दोनों का एक ही मीनिंग है। डेल्टा यू भी वही है और डेल्टा ई भी कहीं कहीं बुक में लिखा हुआ है। तो Q into delta T into capital M upon small M ये है। अब हम बता देते हैं यहाँ पर कैपिटल क्यू क्या है। तो कैपिटल क्यू जो है वो है heat capacity of calorimeter system, heat capacity है। डेल्टा टी जो है वो है raised in temperature of water, यानी वाटर का जो टेम्परेचर बढ़ा है उसके लिए है। फिर स्मॉल एम जो है वो वेट ऑफ सब्सटेंस टेकन, यानी जिस सब्सटेंस को हमने लिया है उसका वेट है। कैपिटल एम जो है वो मॉलिकुलर वेट ऑफ सब्सटेंस, यानी मॉलिकुलर मास कितना है उस सब्सटेंस का जिसको हमने लिया है। फिर डेल्टा ई या डेल्टा यू, ये क्या होता है? डेल्टा ई या डेल्टा यू जो होता है वो चेंज इन इंटरनल एनर्जी, यानी इंटरनल एनर्जी में जो चेंज है वो क्या कहलाता है यहाँ पर डेल्टा ई या डेल्टा यू कहते हैं। तो इस तरह से हमने कंप्लीट इसका कंस्ट्रक्शन, इसका वर्किंग और इसका कैलकुलेशन देखा। तो इस तरह से बम कैलोरीमीटर ये वाला टॉपिक हमारा कंप्लीट होता है।